संघर्ष है, संग्राम है, हर पथ विजय गुमनाम है, है वीरता सामर्थ्य है, किंचित ना जीवन व्यर्थ है। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का BHU पाठशाला के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं हूं आदित्य सिंह। आज के इस वीडियो के साथ एक हम खास सीरीज़ की शुरुआत करेंगे, शुभारंभ करेंगे और आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा कि यहाँ पे हम 700 MCQs को डिस्कस करेंगे। तो कहीं ना कहीं जब इस सीरीज़ को हम कंप्लीट कंप्लीट कर चुके होंगे तो उसके बाद हम कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट 2000 प्लस MCQs हम कवर कर चुके होंगे। तो यहाँ मेरा कहने का सिंपल सा सेंस है कि हम यहाँ पे 700 MCQs serial wise discuss करेंगे और हर दिन यानी प्रत्येक दिन एक वीडियो आपको मिलेगा। एक वीडियो लेक्चर के थ्रू आपको 20 टू 25 क्वेश्चंस मिलेंगे। अभी मैं शुरुआत 20 क्वेश्चन से कर रहा हूँ और आगे जो क्वेश्चन होंगे यानी नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस वो इंक्रीज़ कर दिया जाएगा। तो आपको बिल्कुल भी पैनिक और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें क्या होगा, मेरे कहने का सेंस ये है कि कौन से क्वेश्चन इसमें शामिल किए जाएंगे, कौन से क्वेश्चन इसमें रखे गए हैं, वो भी मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ। यहाँ पे आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मिलेंगे, आपको यहाँ पे जीएस के सेक्शन में बायोलॉजी से क्वेश्चन मिलेंगे, आपको पॉलिटी से क्वेश्चन मिलेंगे, ज्योग्राफी से क्वेश्चन मिलेंगे, हिस्ट्री से मिलेगा और इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन आपको देखने को इस सीरीज़ में मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आप इस सीरीज़ का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो वीडियो अपलोड होने के दो घंटे के अंदर BHU पाठशाला ऐप पर फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन में इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो सीरीज़ होगी वो बिल्कुल बाइलिंगुअल होगी। मेरे कहने का मतलब ये है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में होगी और यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में दिया जाएगा। और ये जो है BHU, AU, JMI, AMU, DU और हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे विश्वविद्यालयों के प्रवेश परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बिना देरी किए हुए हम इस वीडियो सीरीज़ की शुरुआत करते हैं। तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन के साथ इस वीडियो सीरीज़ का शुभारंभ करते हैं। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, what is the currency of UAE। हमसे प्रश्न यह पूछा जा रहा है कि यूएई की मुद्रा क्या है, यानी संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की मुद्रा क्या है, करेंसी क्या है। जैसे भारत की मुद्रा क्या है, रुपया, आप सबको पता होगा। ठीक उसी प्रकार यूएई की मुद्रा क्या है ये आप सबको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, दिरहम। क्या हो जाएगा आपका जो थर्ड आंसर है, जो थर्ड ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा, दिरहम। अब देखिए और ऑप्शंस को भी हम देख लेते हैं। जैसे हमारे पास अदर ऑप्शंस में क्या है, डॉलर है। तो डॉलर कहाँ का है आपका करेंसी, डॉलर जो है वो ऑस्ट्रेलिया का है और उसी के साथ साथ कहाँ का है, यूएसए का भी है। ठीक है, यूएसए का भी है। और उसके आगे अगर हम बात करें यहाँ पे येन आपको दिख रहा होगा। अगर येन की बात करें तो येन जो है वो जापान का है, ठीक है। येन कहाँ का है? वो जापान का है। और उसके आगे अगर हम बात करें यहाँ पे रेनमिनबी आपको दिख रहा होगा, तो ये कहाँ का करेंसी है? तो ये है चाइना का करेंसी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको फैक्ट्स बिल्कुल याद रखने हैं। तो ये सारे फैक्ट्स बिल्कुल क्लियर हुए आपको। अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, what is the capital of Greece, यानी ग्रीस की राजधानी क्या है या ग्रीस की राजधानी कहाँ है, अगर हम ऐसे बोलें तो। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका एथेंस, यानी कि ग्रीस की राजधानी कहाँ पे है, तो ग्रीस की राजधानी जो है वो एथेंस में है। आपको ये जानना बिल्कुल भी ज़रूरी है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर क्या होगा वो होगा एथेंस। अब देखिए और ऑप्शंस को देख लेते हैं। पेरिस कहाँ की राजधानी है? आप सबको पता होगा पेरिस जो है वो फ्रांस की राजधानी है, ठीक है। पेरिस जो है वो फ्रांस की राजधानी है। मॉस्को कहाँ की राजधानी है? मॉस्को जो है वो रशिया की राजधानी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें मनामा की, तो मनामा जो है वो बहरीन की राजधानी है, ठीक है। मनामा कहाँ की राजधानी है? वो बहरीन की राजधानी है, ये आपको बिल्कुल ही पता होना चाहिए। अब चलिए अब अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और आज का हमारा अगला प्रश्न है, हमारा तीसरा प्रश्न यह कह रहा है कि who among the following appoints the जज ऑफ अ हाई कोर्ट, निम्नलिखित में से कौन एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। आपको ऑप्शन स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, यानी भारत के राष्ट्रपति जो है वो किसी एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। अब देखिए इनसे रिलेटेड फैक्ट देख लेते हैं कि आखिर किस आर्टिकल के तहत जो है वो इनकी नियुक्ति होती है, किसी भी हाई कोर्ट के एक जज की नियुक्ति होती है, तो वो कौन सा आर्टिकल आपका आता है, तो वो आता है आर्टिकल 217, यानी अनुच्छेद 217 जो है इसके तहत जो है वहाँ पे इसका जो क्लॉज नंबर 1 है इसके तहत जो है वो अपॉइंटमेंट कह सकते हैं होती है। किसकी अपॉइंटमेंट होती है? जज ऑफ अ हाई कोर्ट या फिर chief justice of a high court की बात यहाँ पे की जाती है, अपॉइंटमेंट की बात की जाती है। अब देखिए और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आपको जानना ज़रूरी है। जैसे वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है, आप सबको पता होगा, वर्तमान में हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी हैं, ठीक है, रामनाथ कोविंद जी हैं। अब उसके आगे देख लेते हैं वर्तमान में सीजेआई कौन है, तो जस्टिस रमन जी हैं। कौन है? जस्टिस एन वी रमन, ये भी आपको पता होना चाहिए। और उसी के साथ साथ आप ये भी जान लीजिए कि governor of the concern state, इसका कोई बहुत बड़ा मैटर नहीं है यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग। और लास्ट ऑप्शन है हमारे पास the union minister of law, तो वर्तमान में केंद्रीय कानून मंत्री कौन है, तो ये भी आपको जानना जरूरी है। तो वर्तमान में केंद्रीय कानून मंत्री हैं किरण रिजिजू, ठीक है, कौन है? किरण रिजिजू, ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलिए अब अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, Every जज of the Supreme Court of India is appointed by. Bharat के उच्चतम न्यायालय का प्रत्येक न्यायाधीश किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसका एग्जैक्ट आंसर जो होगा यहाँ भी क्या होगा, भारत का राष्ट्रपति यानी कि द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा। ठीक है, अब देखिए अब यहाँ पे कौन सा आर्टिकल लागू होता है, या ये मानिए कि किस आर्टिकल के तहत, किस अनुच्छेद के तहत यहाँ नियुक्ति की जाती है, तो वो आर्टिकल है 124। ठीक है, 124 यानी कि अनुच्छेद 124। और यहाँ पे सब क्लास कौन सा आता है, सब क्लास 2 के तहत जो है वो आ, सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, और उसी के साथ साथ किसी जज की अगर नियुक्ति करनी हो तो इसी आर्टिकल के तहत जो है वो नियुक्ति होती है। और वो नियुक्ति कौन करता है, अपॉइंटमेंट कौन करता है, तो वो करता है द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, यानी भारत के राष्ट्रपति महोदय जो है वो नियुक्ति करते हैं। आपको ये सारे फैक्ट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब देखिए और भी कुछ यहाँ पे फैक्ट्स आपको दिख सकता है। आपको यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कोलेजियम से बहुत ज़्यादा कुछ आपको जानकारी नहीं लेनी है, क्योंकि एज अ जनरल व्यू आप जानते होंगे कोलेजियम आपने सुना भी होगा। और उसके बाद कैसे इसका क्या रोल है जजेस के अपॉइंटमेंट में, ये आपको पता भी होगा। आगे बात करें, प्रेसिडेंट हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। और लोकसभा के बारे में बात करें तो लोकसभा का जो डिटेल मिलता है वो कौन से आर्टिकल में मिलता है, वो आर्टिकल 81 में मिलता है। और आर्टिकल 79 में क्या मिलता है, आर्टिकल 79 में मिलता है हमारे पार्लियामेंट का डिटेल। ठीक है, और उसी के साथ साथ अगर बात करें आर्टिकल 80 में क्या मिलता है हमारे, तो आर्टिकल 80 में मिलता है हमारा राज्यसभा से रिलेटेड फैक्ट्स। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब हम आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently PM Modi has inaugurated Maitri Setu with which country. हाल ही में पीएम मोदी ने मैत्री सेतु का उद्घाटन किस देश के साथ किया है? यहाँ हमसे प्रश्न यह पूछा जा रहा है कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने मैत्री सेतु का उद्घाटन किया है, तो अब प्रश्न यह बन रहा है कि वह किस देश के साथ जो है उसका उद्घाटन किया है, या फिर वो जो मैत्री सेतु है वो किस देश के साथ लगी हुई है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका, बांग्लादेश। ठीक है, जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, Bangladesh will be the correct answer. अब देखिए ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो उद्घाटन हुआ है वो किस राज्य में हुआ है, यानी भारत के किस राज्य में उद्घाटन हुआ है, तो वो किस राज्य में हुआ है, त्रिपुरा में हुआ है। ठीक है, आपको ये जानना बिल्कुल ही जरूरी है, आप बिल्कुल ये जान के रखिए। अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, as per the constitution of India what is the limit prescribed for the number of members in the legislative assembly of a state. Bharat के संविधान के अनुसार किसी राज्य कि विधानसभा में सदस्यों की संख्या के लिए निर्धारित सीमा क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आप सबको पता होगा। जो इसका करेक्ट आंसर होगा, आपको यहाँ पे चार ऑप्शंस दिख रहे हैं, उनमें से एक आंसर आपको करेक्ट सेलेक्ट करना है। तो जो सेलेक्ट करना है करेक्ट आंसर वो है आपका 500 मेंबर्स, ठीक है। जो मैक्सिमम लिमिट है वो 500 की है और जो मिनिमम लिमिट है वो कितने की है, वो है आपकी 60 की, ठीक है। कितने की है वो आपकी 60 की लिमिट है। अब ये एक चीज़ जान लीजिए कि आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि जो लेजिस्लेटिव असेंबली की बात की जा रही है कि जो स्ट्रक्चर है इसका कैसा होना चाहिए कैसा नहीं, तो ये किस आर्टिकल में मेंशन है, तो ये आर्टिकल 170 में मेंशन है, यानी भारतीय संविधान के अनुच्छेद 70 में आपको इसका उल्लेख मिलेगा या फिर डिस्क्रिप्शन आप पाएंगे। उसी के साथ साथ आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि जो अभी मैंने आपको बताया कि ये 60 जो है वो मिनिमम लिमिट है कह सकते हैं, इसके कुछ एक्सेप्शन भी हैं। जैसे गोवा है, कौन कौन से राज्य इसके एक्सेप्शन में आते हैं वो आप जान के रखिए। आपका गोवा है, उसी के साथ साथ आपका सिक्किम है और सिक्किम के साथ साथ मिजोरम है और एक यूनियन टेरिटरी भी है और उस यूनियन टेरिटरी का नाम क्या है आपका, पुडुचेरी, ठीक है, पुडुचेरी। ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल जान के रखने हैं। उसके बाद हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आज का हमारा अगला क्वेश्चन है the term biology was coined by, जीव विज्ञान शब्द किसके द्वारा दिया गया था? तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि इसका आंसर जो है वो अरिस्टोटल होना चाहिए, तो जी बिल्कुल आप गलत हैं अगर आप अरिस्टोटल बता रहे हैं तो, क्योंकि जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, लैमार्क, क्योंकि लैमार्क ने जो है वो बायोलॉजी शब्द को दिया था, यानी कि क्वाइन किया था, आप ऐसे समझ के रखिए। जो अरस्तु हैं इन्हें क्या कहा जाता है, फादर कहा जाता है, ठीक है। फादर ऑफ जब बायोलॉजी की बात करी जाएगी तो ये अरस्तु हो जाएंगे, लेकिन जब ये बात की जाएगी कि बायोलॉजी शब्द किसने दिया था तो उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, लैमार्क होगा। अब आगे जो ऑप्शंस हैं उनको भी देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन में देखा होगा लीनियस, लीनियस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोलते हैं, ठीक है। इन्हें क्या बोलते हैं, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोलते हैं, ये आप बिल्कुल जान के रखिए, टैक्सोनॉमी बोलते हैं इन्हें। और इसी के साथ साथ और भी कुछ ऑप्शन हमारे पास पड़े हुए हैं। यहाँ पे थियोफ्रस्टेटस दिख रहा होगा आपको, इन्हें क्या बोलते हैं, फादर ऑफ बॉटनी, ठीक है, फादर ऑफ बॉटनी बोलते हैं। और इसी के साथ साथ कुछ और भी एग्जाम्पल हमारे साथ पड़े हुए हैं, जैसे कि हाँ मैंने तो यहाँ पे हम लोगों ने बिल्कुल जो भी ऑप्शंस दिख रहे थे उनको हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। तो हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है physical basis of life is, यानी जीवन का भौतिक आधार क्या है। अब ये प्रश्न जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल आसान सा प्रश्न लग रहा होगा लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा आपका प्रोटोप्लाज्म, जिसे जीव द्रव्य भी बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, जीव द्रव्य भी हम बोलते हैं। ये आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है।
अब देखिए ये इसलिए जानना ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। देखिए ये जो होगा इसका करेक्ट आंसर वो होगा आपका प्रोटोप्लाज्म। और ये किसने कहा था, तो टी एच हक्सले ने कहा था, ठीक है। किसने कहा था ये, टी एच हक्सले ने इस बात को कहा था कि जो ये प्रोटोप्लाज्म है ये क्या है, फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ है, ठीक है। ये सारे चीज़ आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब देखिए प्रोटोप्लाज्म क्या होता है। प्रोटोप्लाज्म एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है और इसी से कहीं ना कहीं आप ये समझिए कि आ, जो है वो सेल बना होता है, उसके बाद सारी चीज़ें जो है आगे की प्रोसेस होती है। तो इसलिए जूलियन हक्सले ने, टी एच हक्सले इनका नाम है, इन्होंने जो है इसे फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ बोला है। अब हम बात करें सेल की, कुछ लोग कह रहे होंगे कि इसका आंसर सेल होना चाहिए। तो सेल जो है वो basic structural and functional unit of life है, ठीक है, ये आप समझ के रखिए। लेकिन अगर फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ आपसे पूछेगा तो उसका एग्जैक्ट आंसर क्या होना चाहिए, प्रोटोप्लाज्म। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, the main difference between non living and living is in. कहने का मतलब ये है कि निर्जीव और सजीव के बीच मुख्य अंतर क्या है। अब आपको ये बताना है कि जो लिविंग बीइंग है और जो नॉन लिविंग बीइंग है, यानी सजीव और निर्जीव में क्या मुख्य अंतर होता है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, प्रेजेंस ऑफ प्रोटोप्लाज्म, जिसे हम लिविंग मटेरियल भी बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म को, और इसी के साथ साथ जीव द्रव्य भी बोलते हैं। तो यही चीज़ की जो उपस्थिति है, यानी प्रोटोप्लाज्म की जो उपस्थिति है या प्रेजेंस है, वही एक मुख्य या मेन डिफरेंस है लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में। जैसे मान लीजिए कोई प्लेन है तो उसमें प्रोटोप्लाज्म नहीं पाया जाएगा, लेकिन कोई इंसान है, ह्यूमन बीइंग है, तो उसमें प्रोटोप्लाज्म पाया जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, या फिर कह सकते हैं कि मुख्य या मेन डिफरेंस है। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और यहाँ पे हाँ बिल्कुल ये मूवमेंट का यहाँ पे आंदोलन नहीं होना चाहिए, यहाँ पे गति होना चाहिए, तो आप इसको करेक्ट कर लेंगे। हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। न्यूट्रिशन अकर्स इन, पोषण किसमें होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए आप सब बता भी दिए होंगे और आपको आ भी रहा होगा। ऐसे क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए। देखिए इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो लिविंग होगा, ठीक है, यानी एक जीवित या एक सजीव व्यक्ति जो है उसी में पोषण होता है या उसी में न्यूट्रिशन होता है। कोई पेन है या फिर कोई फर्नीचर है उसमें कोई भी न्यूट्रिशन या पोषण का कार्य नहीं होता है। तो आप बिल्कुल ये आसान सा क्वेश्चन है, इसको आप समझ के रखिए। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन है हमारा आज का हमारा, waste products are excreted by, अपशिष्ट उत्पाद किसके द्वारा उत्सर्जित होते हैं। अब हमारा ऑप्शन दिया हुआ है ऑलरेडी। अब देखिए यहाँ पे भी आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा, ध्यान ये रखना होगा कि अपशिष्ट उत्पाद यानी वेस्ट प्रोडक्ट किसके द्वारा एक्सक्रीट किए जाएंगे, तो वो जब भी होगा तो वो लिविंग बीइंग ही होगा, क्योंकि लिविंग बीइंग में आपने सुना होगा एक्सक्रीटरी सिस्टम भी होता है। और उससे भी बड़ी बात यह आपको जानना जरूरी है कि देखिए कोई पेन है या फिर कोई भी नॉन लिविंग बीइंग है या कोई फर्नीचर है या फिर कोई कोई भी आ, कोई खिलौना है या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट है जो नॉन लिविंग बीइंग है, तो उसमें कुछ ऐसा नहीं है कि वो एक्सक्रीट करेगा, उस उसके अंदर से कोई अपशिष्ट उत्पाद निकलेगा या अपशिष्ट पदार्थ निकलेगा। तो ये आपको जानना बिल्कुल ज़रूरी है। हाँ, वो बाद में वेस्ट हो जाएगा तो वो अलग की चीज़ें हैं, बट वो एक्सक्रीट नहीं कुछ कर रहा है, ये आपको डिफरेंस जान के रखना है। अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है who is called the father of microbiology. देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बार बार एग्जाम्स में पूछ भी लिया जाता है आपसे। तो ये क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है, यानी फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी किसे कहा जाता है। देखिए जो इसका एग्जैक्ट आंसर है वो क्या है, एंटोनी वॉन लीवेनहॉक, ठीक है। ये इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होना चाहिए, एंटोनी वॉन लीवेनहॉक होनी चाहिए एग्जैक्ट आंसर। अब देखिए, अब यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, लैमार्क जो है वो उन्होंने बायोलॉजी टर्म को क्वाइन किया था, और हम अरस्तु को फादर ऑफ क्या बोलते हैं, बायोलॉजी बोलते हैं, और लीनियस को हम क्या बोलते हैं, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, ठीक है। क्या बोलते हैं, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी के रूप में हम किसे जानते हैं, वो लीनियस को जानते हैं। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है scientific name of star fishes, यानी कि हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि जो तारा मछली होती है कहीं ना कहीं स्टार की तरह होती है, वो कुछ ऐसे ऐसे करके जो भी है, थोड़ा सा एग्जैक्ट मैं नहीं बना पा रहा हूँ, जो भी है वो स्टार की तरह होती है, तो वो जो है उसका वैज्ञानिक नाम या साइंटिफिक नाम क्या है वो आपको बताना है। देखिए जो इसका एग्जैक्ट नाम है होता है वो क्या होता है, एस्टेरियस बोल सकते हैं, या फिर उसका एग्जैक्ट स्पेलिंग क्या होती है आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। उसकी एग्जैक्ट स्पेलिंग होती है A S T A S T E R O I D E A, ठीक है, ये आपकी होती है स्पेलिंग एग्जैक्ट। और उससे भी इम्पोर्टेंट ये है कि उसको क्या बोलते हैं, तारामीन बोलते हैं, ठीक है। क्षुद्र ग्रह नहीं होगा, उसे क्या बोलते हैं हम, तारामीन बोलते हैं। ये भी आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये रहा इससे रिलेटेड फैक्ट्स, इसे तारामीन बोलते हैं, ठीक है। अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है which of the following is not an example of eukaryotic organisms. हमसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन यूकैरियोटिक जीवों का उदाहरण नहीं है। तो आपके पास ऑप्शंस में है yeast, bacteria, plants and human. तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका, बैक्टीरिया, ठीक है। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका, बैक्टीरिया होगा। और देखिए बैक्टीरिया जो है एक सिंगल प्रोकैरियोटिक सेल है। आपसे क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि कौन सा एक यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म का एग्जाम्पल नहीं है। तो बैक्टीरिया में क्या होता है, बैक्टीरिया कहीं ना कहीं एक सिंगल प्रोकैरियोटिक सेल का ऑर्गेनिज्म है, ये हम कह सकते हैं, और यही है भी। आगे जो यीस्ट हुआ, प्लांट है और उसी के साथ साथ ह्यूमन है, ये सभी जो हैं ये क्या हैं, ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। अब देखिए यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स में और प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स में एक बेसिक डिफरेंस ये है कि जो यूकैरियोटिक होंगे उनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा और जो प्रोकैरियोटिक होंगे उनमें न्यूक्लियस एब्सेंट होगा। और दूसरी चीज़ क्या है कि यूकैरियोटिक जो है वो मल्टी सेलुलर होते हैं, जो प्रोकैरियोटिक होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं। ये डिफरेंस आपको जान के रखना होगा। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। आज का हमारा फिफ्टींथ क्वेश्चन है, which one of the following cell organelles is absent in animal cell. हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि जंतु कोशिका में निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंग अनुपस्थित होता है। देखिए सेल मेम्ब्रेन जो है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखिए आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो भी प्रेजेंट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी आप में प्रेजेंट होता है, लेकिन जो सेल वॉल है, सेल वॉल एनिमल सेल में नहीं पाया जाता है। सेल वॉल जो है वो कहाँ पाया जाता है, वो प्लांट सेल में पाया जाता है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, सेल वॉल, ठीक है। जिसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका, cell wall will the exact answer of this question. अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है आज का, about 80% of the body weight in most organisms is. अधिकांश जीवों में शरीर के भार का लगभग 80% होता है। हमसे प्रश्न यह कह रहा है कि जो हमारी टोटल बॉडी वेट होती है उसका 80% क्या होता है, प्रोटीन होता है, मिनरल्स होता है, वाटर होता है या फैट होता है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, वाटर होता है, यानी कि पानी जो है वो 80% हमारे शरीर का भाग होता है। अब देखिए, अब एक बार आप कंसीडर करिए कि अगर क्या वह फैट होता 80% तो कंडीशन क्या होती, आप सब सोच समझ सकते हैं इस चीज़ों को। तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर है यानी वाटर जो है हमारे शरीर के वेट का, हमारे शरीर के भार का कहीं ना कहीं 80% के आसपास जो है एक हिस्सा कवर करता है या भाग कवर करता है। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन होगा वाटर सॉल्युबल विटामिन्स आर, पानी में घुलनशील विटामिन है। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बार बार पूछता है। ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन इनमें से भी बहुत कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो वो भी मैं आपको बीच बीच में बताते चल रहा हूँ, इस पूरे सीरीज में आपको बताते चलूँगा। सो देखिए, पानी में घुलनशील विटामिन कौन है, आपको ऑप्शन है A D, vitamin A D, vitamin E K, vitamin B C, none of these, इनमें से कोई नहीं। ये आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो देखिए जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा आपका vitamin B and C. Vitamin B and C जो है वो क्या है आपके वाटर सॉल्युबल विटामिन हैं, ये आपको जानना जरूरी होगा। और इसी के साथ साथ जो भी विटामिन यहाँ पे दिए हुए हैं, vitamin A, vitamin D, vitamin E और vitamin K, vitamin B, vitamin C, इन सब के आप केमिकल नेम जो है मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे।
अब हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which vitamin is responsible for the formation of bones and teeth. हड्डियों और दांतों के निर्माण के लिए कौन सा विटामिन जिम्मेदार है? तो विटामिन ए जिम्मेदार है, विटामिन बी सेवन रिस्पॉन्सिबल है, या विटामिन सी रिस्पॉन्सिबल है, या विटामिन डी रिस्पॉन्सिबल है। तो हड्डियों के फॉर्मेशन के लिए और टीथ के फॉर्मेशन के लिए विटामिन डी जो है वो हमारा रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। विटामिन डी से जो है वो टीथ का फॉर्मेशन होता है और उसी के साथ साथ हड्डियों यानी कि बोन्स का भी फॉर्मेशन होता है। अब देखिए यहाँ पे आपको विटामिन डी दिख रहा होगा। विटामिन डी का भी आप केमिकल नेम हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, विटामिन ए का भी बताएंगे, मैंने ऑलरेडी आपको बोल दिया हुआ है। विटामिन ए से कौन सा रोग होता है, यानी मतलब उसकी डिफिशियंसी से अगर विटामिन ए किसी व्यक्ति में कम है या उसकी डिफिशियंसी है उस इंसान में, तो उस इंसान को कौन सा रोग होता है, तो वो होता है नाइट ब्लाइंडनेस, जिसे हम रतौंधी भी बोलते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए कि बी सेवन आपको दिख रहा होगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, बायोटिन भी बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम, बायोटिन, ठीक है। ये इसका बहुत ही फेमस नेम है, इसलिए आपको जानना ज़रूरी है। और उसी के साथ साथ जो बेरी बेरी होता है डिजीज़, आपने सुना होगा विटामिन, वो बी वन की कमी से होता है, ठीक है। बी वन की कमी से क्या होता है आपका, बेरी बेरी होता है, ठीक है। विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है, बेरी बेरी। तो यहाँ पे ऐसे आप समझ सकते हैं कनेक्ट करके याद करने के लिए, बी एक बार हो गया और एक बार और बी, यानी कि यहाँ पे बेरी और फिर बेरी, ऐसे करके आप याद भी कर सकते हैं। और एक फैक्ट जान लीजिए कि जो विटामिन सी है उसकी डिफिशियंसी से क्या होता है, तो उसकी डिफिशियंसी से आपका स्कर्वी डिजीज़ आपको होती है, ठीक है। ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। अब ये हो गया फैक्ट्स, सारे फैक्ट्स आपने बिल्कुल जान लिए। अब हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का हमारा नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, उन्नीसवां प्रश्न कह रहा है bleeding in gums is caused due to the deficiency of vitamin. Vitamin की कमी के कारण मसूड़ों में रक्तस्राव होता है। यानी कहने का मतलब ये है कि किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में रक्तस्राव होता है। जैसे आपने सुना होगा कि किसी के मुंह में ब्लीडिंग हो रही है या फिर मसूड़ों से खून आ रहा है, ऐसा आपने बिल्कुल सुना होगा। तो इसका जो मुख्य वजह होता है या मुख्य कारण होता है कि वो किस विटामिन की कमी से होता है, तो ये आपको जानना ज़रूरी है। और उसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका, विटामिन सी की कमी से जो है वो मसूड़ों से रक्तस्राव होता है, यानी कि खून बहता है। और देखिए जो भी फैक्ट्स हैं मैंने विटामिन बी बी से रिलेटेड बता दिया आपको ऑलरेडी, ए से बता दिया हुआ, डी से रिलेटेड बता दिया हुआ है, लेकिन केमिकल नेम आपको लिखना है तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि इन सारे विटामिन जिनका भी मैंने जिक्र किया है, मेंशन किया है, उन सब का आप मुझे केमिकल नेम आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब हम अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, फैट सॉल्युबल विटामिन्स आर, वसा में घुलनशील विटामिन हैं। अब इसका जो है ऑप्शन आपको दिया हुआ है स्क्रीन पे, A B C, vitamin B and C, vitamin A, vitamin D, vitamin E and K, none of these, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन सी होगा, ठीक है। Option C will be the correct answer, यानी कि vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K जो है ये चार जो विटामिन हैं ये वसा में घुलनशील हैं, यानी कि फैट सॉल्युबल हैं। अब देखिए विटामिन के से संबंधित एक विशेष तथ्य आप जान लीजिए कि ब्लड क्लॉटिंग का नाम आपने सुना होगा। ब्लड क्लॉटिंग में ये बहुत ही हेल्पफुल है। अगर विटामिन के की कमी हो जाती है तो आपकी ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है। जैसे अगर कहीं आपका घाव लगा तो लगातार जो है कंटिन्यूसली जो है आपका जो ब्लड जो है वो आपका वो बाहर आता रहेगा, वो क्लॉटिंग नहीं होगी और कहीं ना कहीं आपका जो घाव है उस पर एक कहते हैं कि एक रक्त का यानी ब्लड का थक्का नहीं बनेगा और वो लगातार आपका खून जो है वो बाहर आता रहेगा, तो आपके शरीर में जो है वो ब्लड की कमी भी हो सकती है। इसलिए विटामिन के की बहुत ही हमारे शरीर को ज़रूरत होती है और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विटामिन होता है। तो ये रहे आज के 20 प्रश्न और मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण आशा है और विश्वास है कि आप सभी इस इन बीसों प्रश्नों को अच्छे तरीके से समझे होंगे। और इसी के साथ साथ फिर कल मिलेंगे हम, और तब तक आप पीडीएफ प्राप्त करने के लिए BHU पाठशाला ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और उस ऐप के फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन में जाएंगे आपको तो वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। पर्सनली मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप वीडियो को अच्छे से देखिए और पीडीएफ को एज अ प्रैक्टिस आप वहाँ पे देख सकते हैं कि कितने क्वेश्चंस आपको सही हो रहे हैं, ये भी आप चेक कर सकते हैं वहाँ पे पीडीएफ के थ्रू। तो और अंत में मैं आपसे यही कहूँगा कि जो भी सजेशंस हैं आपके, जो भी डाउट्स हैं उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। I will be waiting for your comments. और इसी के साथ साथ तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, पढ़ते रहिए, बहुत बहुत धन्यवाद।